नमस्कार, जोहार। मनोरंजन के क्षेत्र में आज बहुत सारी अपार संभावनाएँ हैं। इसके दो स्तंभ अभिनय और नृत्य की झलक तो आप हर एक दूसरे व्यक्ति में देख सकते हैं, जिसमें से एक है करियर विकल्प। आज हमारा जो शो है उसका टॉपिक भी कुछ इसी तरह है, अभिनय और नृत्य में करियर बनाते युवा। आज लोगों को अभिनय और नृत्य की थोड़ी सी ज्ञान हो जाती है तो वो निकल पड़ते हैं मनोरंजन की दुनिया में। शायद यही कारण है कि इसमें असफलता की दर बहुत ज़्यादा है। आज हम हमारे शो yuvdarshan में इस असफलता से कैसे बचें उस पर चर्चा करेंगे। तो इस बिंदु पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ आज दो मेहमान जुड़े हैं, जिनका नाम है मानव और अंकिता। मानव, आपसे जानना चाहेंगे कि एक्टिंग जो होती है, अभिनय जो होता है, अगर इसे तकनीकी रूप से कोई जानना चाहे कि इसकी परिभाषा क्या होती है, तो इसकी परिभाषा क्या है?
तो देखिए, सबसे पहले जो अभिनय है, एक्टिंग, एक सटीक सा डेफिनेशन या परिभाषा कुछ भी बोल लीजिए, एक्टिंग वही है जो एक्टिंग नहीं है। It means acting is not acting, it is being natural. एक सटीक सा जवाब।
बहुत अच्छा कहा आपने। अच्छा, एक्टिंग जैसे आपने कहा, तो इसके लिए कुछ मतलब वो एक थिएटर होता है या फिर आगे भी इसमें कुछ होता होगा, तो वो क्या?
जैसे एक्टिंग बहुत सारी चीज़ों में होता है, फिल्म्स में हो गए, टेलीविज़न में हो गए, वेब सीरीज़ में हो गए, प्लेज में हो गए, थिएटर में हो गए, स्ट्रीट में हो गए। तो इसके बहुत सारे विकल्प हैं। जैसे कि आपने थिएटर का नाम लिया, तो थिएटर दो फॉर्मेट में किया जाता है, एक स्ट्रीट, एक स्टेज। तो स्टेज में हमारे पास प्रॉपर ऑडियंस होते हैं, हमारे पास प्रॉपर स्टूडियो स्टूडियो होता है, ऑडिटोरियम होते हैं, ऑडियंस होते हैं, आप उनके लिए परफॉर्म करते हो। और स्ट्रीट जो एक फॉर्मेट होता है उसमें आपके पास माइक नहीं होता है, आपके पास स्टेज नहीं होता है, आपके पास ओपन ऑडियंस होता है, तो आप उनके लिए परफॉर्म करते हो।
अंकिता, अब हम आपसे जानना चाहेंगे, डांस तो हर लोग कर लेते हैं, हाथ पैर हिलाने से लेकर लोग जानते हैं अरे हाथ पैर हिला लिया इसका मतलब वो तो डांस कर रहा है। लोग बच्चे से ही सबको सिखाने लगते हैं हाथ पैर हिला रहा है, डांस कर रहा है, बट ऐसा होता नहीं है। डांस क्या है इसकी अलग से अगर अगर परिभाषा आपसे जानना चाहे तो उसकी क्या परिभाषा हो सकती है?
देखिए, कहे तो डांस की परिभाषा है भी और नहीं भी, क्योंकि चाहे ये आर्ट फील्ड ऐसी फील्ड है ना जिसमें चाहे वो डांस हो, चाहे एक्टिंग हो, चाहे सिंगिंग हो, सारे आर्टिस्ट के लिए अपनी अपनी परिभाषा है। वो जैसा उस चीज़ को महसूस करते हैं, उस चीज़ को एक्सप्रेस करते हैं, वो ऐसा उसे डिफ़ाइन कर सकते हैं। मेरे हिसाब से अगर मैं डिफ़ाइन करूँ तो मेरे लिए डांस एक ज़रिया है मेरे एक्सप्रेशंस को एक्सप्रेस करने का फ़िज़िकली। तो मैं अपने बॉडी मूवमेंट से और अपने एक्सप्रेशन से डांस को मतलब मेरे अंदर जो चल रहा है उसे एक्सप्रेस करती हूँ।
तो जैसे आपने एक्सप्रेशन की बात कही, तो डांस में एक्सप्रेशन कितना मायने रखता है, इसमें क्या तालमेल होता है, ये ज़रा बताइए।
देखिए डांस एक जगह पे सीमित नहीं है। डांस की बहुत वैरायटीज़ है, बहुत फॉर्म्स है, बहुत तरीक़ों में बटा हुआ है, बहुत वाइड है। तो ये डिपेंड करता है कि आप किस फॉर्म के बारे में बात कर रहे हैं या फिर किस फॉर्म में हैं आप। बेसिकली क्योंकि अ, मैं एक सेमी क्लासिकल और बॉलीवुड डांसर हूँ, तो मेरे इस फॉर्म में एक्सप्रेशंस बहुत मैटर करते हैं। तो मेरे लिए एक्सप्रेशन इज़ लाइक जितना मैं डांस कर रही हूँ, जितना मेरी फ्लेक्सिबिलिटी और बॉडी मूवमेंट्स मैटर करता है, उतना मेरे लिए एक्सप्रेशंस भी मैटर करता है, क्योंकि ये फॉर्म बिना एक्सप्रेशंस के कुछ भी नहीं है।
मानव, अब हम आपसे जानना चाहेंगे, आपने थिएटर की बात कही, ठीक है, तो थिएटर क्या है ये लोगों को बताइए और ये कितना ज़रूरी है।
जी। थिएटर एक प्रोसेस है ट्रेनिंग का, एक माध्यम है एक अभिनेता के लिए, एक अभिनेत्री के लिए, जिसमें वो बहुत सारे कहानियों को महसूस करते हैं, बहुत सारे किरदारों के थ्रू होते हुए अपने अंदर बदलाव लाते हैं और बहुत सारी तरह की दुनिया वो जीते हैं।
अच्छा, और थिएटर कितना ज़रूरी है?
थिएटर कितना ज़रूरी है, मुझे लगता है सबकी अपनी पॉइंट ऑफ व्यू होती है। As per my point of view मुझे लगता है कि अगर आपको एक्टिंग करना है, अगर आपको एक्टिंग में करियर बनाना है, तो इनिशियल स्टेजेस में आपको at least two to three years, minimum two two point five years की थिएटर बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि थिएटर हमें बहुत कुछ सिखाता है। सबसे पहले तो थिएटर हमें डाउन टू अर्थ रहना सिखाता है, आप ज़मीन से कैसे जुड़े रहें। अब होता है कि कई लोग नाटक कर लेते हैं, बहुत सारे बिग ऑडिटोरियम्स में परफॉर्म कर लेते हैं, तो वो सोचते हैं कि हम तो होशियार हो गए, हमें नाटक वाटक आ गया, हम ऑडियंस को आराम से फेस कर सकते हैं। लेकिन जब तक आप कंपैटिबल नहीं हो, the type of audience you are facing, the type of direction you are getting, the type of expressions you are throwing to your audience, the type how are you connecting towards audience, ये बहुत मायने रखता है। तो हमें थिएटर बहुत कुछ सिखाता है। अब जैसे स्टेज और स्ट्रीट है, दोनों अलग अलग फॉर्मेट है, एकदम ऑपोजिट है। स्टेज में हमारे पास प्रॉपर स्टेज है, हमारे पास माइक है, हमारे पास एक four walls, within four walls एक प्रॉपर स्पेस है। लेकिन स्ट्रीट में वैसा नहीं है, आपको बहुत आवाज़ थ्रो करना पड़ता है। और एक्टिंग का दूसरा नाम है कॉन्फिडेंस। तो स्ट्रीट थिएटर जो है हमारे कॉन्फिडेंस बिल्ड करने में बहुत मदद करता है।
चलिए अंकिता, आपसे जानना चाहेंगे, आपने बॉलीवुड और क्लासिकल की बात कही, ठीक है, तो फिल्मी गाने और क्लासिकल डांस दोनों अलग अलग होते हैं, ठीक है, तो दोनों में क्या डिफरेंस है?
देखिए, दोनों में कहा जाए तो डिफरेंस तो बहुत है, क्योंकि बॉलीवुड डांस जो है वो बेसिकली एक तरह का फ्री स्टाइल है, ठीक है? उसको आप देख करके कॉपी करके सीख सकते हो। ज़्यादा से ज़्यादा आप उसमें क्या करना है, आपको उसके बीट्स पकड़ने हैं, उसके बॉडी मूवमेंट्स पकड़ने हैं और लिरिक्स पकड़ना है, अच्छे से कर लेना। और अगर आपको एक्सप्रेशंस आ रहे हैं तो वेल एंड गुड, सोने पे सुहागा टाइप वाली बात हो गई। बट जो क्लासिकल है ना, उसमें बहुत ट्रेनिंग रिक्वायर्ड होती है, क्योंकि ये एक ऐसा फॉर्म है जो मुझे सुकून देता है। बेसिकली मुझे ये शांति देता है अंदर से। तो इसके लिए सेमी क्लासिकल जब आप करते हो तो उसमें बहुत सी चीज़ें सिखा, अगर आप ट्रेनिंग ले रहे हो तो देख के कर रहे हो तो आप देख के भी कर सकते हो, बट एक होता है ना कि हर चीज़ की अगर आपको गहराई तक जाननी है, उसके टेक्निकल टर्म्स को जानना है, तो आपको ट्रेनिंग एक गुरु का साथ चाहिए होता है जो आपको आपकी गलतियाँ बताए, आप आपको सुधारे। तो जब आप क्लासिकल की ट्रेनिंग लेते हो तो उसमें आपको ताल क्या होता है और फिर मतलब कैसे ऊपर नीचे किया जाता है, कैसे आपको माइंड को कंट्रोल करना है, तो वो चेहरे में नहीं दिखना चाहिए, चेहरे से जो गाना चल रहा है उसके एक्सप्रेशंस दिखने चाहिए। तो वो सारी चीज़ें एक होती है कि क्लासिकल में माइंड, बॉडी, एक्सप्रेशंस, तो हर कुछ कंट्रोल करना पड़ता है। बॉलीवुड में, Bollywood is kind of very easy, you can just copy it और एक्सप्रेशंस के साथ तो बस कर किया जा सकता है।
अच्छा, डांस सीखना ज़रूरी क्यों है?
देखिए मैं ये नहीं कह रही कि डांस सीखना बहुत ज़रूरी है ये, क्योंकि मैंने खुद, मैं दो साल की थी मैं तब से कर रही हूँ, तो मेरी जो स्टार्टिंग हुई थी वो ऐसा था कि मेरा जो पहला टीचर था वो मेरा टीवी था, क्योंकि <laughs> मेरे इस साइड एक आईना होता था और इस साइड एक टीवी होता था। तो टीवी को देख करके मतलब होता है ना टीवी में कुछ भी चल रहा है उसको कॉपी करना, कॉपी करने से स्टार्टिंग हुई, तो मैंने बहुत दिन तक वैसे ही किया। Plus I am like I feel that I am very blessed because क्योंकि मेरी मम्मी भी डांसर थी, तो मेरे अंदर ये जेनेटिकली आया है, तो वो मैं बचपन से आ रहा है तो मैं कर रही थी। बट फिर मैंने ट्रेनिंग भी ली तीन साल। तो जब मैंने ट्रेनिंग ली तो मैंने ये रियलाइज़ किया कि जब आप ट्रेनिंग लेते हो, जैसे कि मैंने कहा ना, किसी भी चीज़ की गहराई में जाना, उसकी, क्योंकि हर चीज़ की एक पढ़ाई होती है। अगर आप एक्टिंग कर रहे हो तो भी उसकी भी एक थ्योरी होती है, प्रैक्टिकल प्रोसेस होता है। अगर डांस कर रहे हो तो उसमें भी पढ़ाई होती है आपकी कि कैसे, कहाँ पे कैसे कंट्रोल करना है आपके माइंड को, कहाँ पे कैसे बॉडी को कंट्रोल करना है। तो हर चीज़ की अगर आप, एक होता है ना कि प्रोफेशनली, प्रोफेशनल ये तरीके से कर रहे हो ताकि आपको डिग्री मिले, आपके पास सर्टिफिकेट हो, तो वो आगे आप कहीं ना कहीं दिखा सको तो रहे कि हाँ आपके पास वो है। तो टेक्निकलिटी तो आप जानते ही हो, साथ में वो एक डिग्री और जो वो होता है आपको कॉन्फिडेंस देता है कि आगे आप उस चीज़ में करियर बना सको।
अ, मानव, अगर आपसे जानना चाहे कि एक एक्टर के क्या प्रोस्पेक्टिव्स होते हैं?
देखिए, एक्टर के नेगेटिव प्रोस्पेक्ट्स प्रोस्पेक्टिव्स भी होते हैं, पॉजिटिव भी होते हैं। तो पहले मैं नेगेटिव से शुरुआत करता हूँ। एक एक्टर बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी कैरी करता है अपने शोल्डर पे, क्योंकि जब वो एक एक्टर ठान लेता है कि मुझे एक्टिंग करना है तो बहुत बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी उसके शोल्डर में होता है कि लोगों को एंटरटेन करना है, लोगों को सोशल अवेयर करना है, लोगों को सोशल मैसेज देना है। पहले आप नाटक कर लिए, एंटरटेनमेंट कर लिए, हँसी मजाक कर लिए, लेकिन लास्ट में आप अगर मैसेज छोड़ते हो तो वो आपका अलग छाप छोड़ता है टुवर्ड्स द सोसाइटी. और आप इंडियन सोसाइटी को जानते ही हो, यहाँ पर जितना मैसेज जाए लोगों को उतना ही जागरूकता होती है।
तो प्रोस्पेक्टिव्स की बात करें तो यहाँ पर एक चीज़ और है, ब्लिंक ऑफ एन आई में अपॉर्चुनिटी आपके आंखों के नीचे से चला जाता है। जैसे है कि आपको एक कास्टिंग कॉल आया कोई भी एक बड़ा प्रोडक्शन बैनर से, आपने सोचा कि हाँ कुछ देर बाद इसको भेज देंगे प्रोफाइल, लेकिन उस देर में कितने लोगों पूरा दुनिया से, पूरी आ, मतलब देश से कितनी लोग उसमें प्रोफाइल भेज देंगे। तो हो सकता है कि आपसे कुछ अच्छा मिल जाए, आप में कुछ ऐसा टैलेंटेड हो लेकिन आपसे जो पहले भेजा उसका लुक मैटर कर जाए तो आप तक नहीं पहुंच पाते हैं कास्टिंग टीम वाले। तो अपॉर्चुनिटी ग्रैब करना बहुत मतलब बहुत अहमियत है ये सब चीज़ की। और अगर पॉजिटिव की बात करें तो जितना नेम है, जितना फेम है इस फील्ड में कोई फील्ड में नहीं है। जी हाँ, अर्निंग्स भी बहुत अच्छी है, लेकिन at the same time simultaneously struggle भी उतना ही है।
जैसा कि इसमें एक्टिंग, अगर आप एक्टिंग कर रहे हो तो इसमें आपको डायलॉग्स वगैरह याद करना, ये सब भी बहुत आम होते हैं, तो आपको भी बहुत सारे डायलॉग्स याद करने पड़ते होंगे, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म।
तो आप हमारे दर्शक, जैसा कि आप एक्टर हो, ठीक है, एक्टिंग करते हो आप, तो आप हमारे दर्शकों को एक एक्टिंग की छोटी सी झलक दिखाना चाहें।
जी जी, एक्टिंग से रिलेटेड मैं थोड़ी सी बात करता हूँ, उसके बाद मैं पक्का। तो जैसे मैं थिएटर कर रहा हूँ और थिएटर में नाट्य शास्त्र कहा जाता है, मतलब डांस और ड्रामा का कॉम्बिनेशन। तो नाट्य शास्त्र हमें चार प्रकार से एक्टिंग करना सिखाता है। एक आंगिक मतलब अंग, बॉडी, वाचिक वर्बल, एक सात्विक मतलब use of moods, expressions, attitude, behaviour, state of mind, और एक हो गए आपके आहारिक मतलब कॉस्ट्यूम्स एंड मेकअप। इस चार तरीके से जब आप एक्टिंग करते हो तब you are an real actor. तो अब जैसे कि आपने कहा कि छोटा सा एक झलक दिखाऊं, तो एक मैंने पंजाबी नाटक किया था, मैं पंजाबी मुंडा का किरदार निभाया था। प्ले का नाम था फिर लौट आई ज़िंदगी। तो उसका एक मोनोलॉग है, मैं बोलता हूँ। ਮਾਂ ਪਿਓ ਸਾਡੇ ਲਈ ਵਰਦਾਨ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਰਨ ਦਾ ਪਹਿਲੇ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਮਾਰੋ ਯਾਰ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਤਾਕਤ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਸਹਾਰਾ ਨਾ ਹੋਣ ਦੇਈ। ਅਗਰ ਉਹ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਜਾਏ तो ਸਾਡੀ ਸੰਸਕ੍ਰਿਤੀ ਦੀ ਰੀੜ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਜਾਊਗੀ <laughs> ਔਰ ਬਿਨਾਂ ਰੀੜ ਦੀ ਸਮਾਜ ਦਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਛਿਪਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਕੁਝ ਵੀ ਕਰੀਏ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੂੰ ਬੇਸਹਾਰਾ ਨਾ ਕਰੀਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਘਰ ਨਾ ਹੋਣ ਦੇਈ। ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵੀ ਆਂਸੂ ਆਏ तो कर्ज कਈ ਜਨਮਾਂ ਤੱਕ ਰਹੂਗਾ, ਤੇ ਮਾਨਨਾ ਪਊਗਾ ਤੁਹਾਡੇ को सब कुछ होगा, बस एक सुकून ही ना होगा। जी thank you.
हाँ, आपने तो मुझे रुला दिया अपनी एक्टिंग से, बहुत अच्छा एक्टिंग किया आपने। अच्छा अंकिता, अब आपने भी बहुत सारी बातें कही, ठीक है, तो अब आप भी एक छोटी सी झलक दिखाते हैं अपनी डांस की।
तो मैं एक छोटी सी झलक दिखाऊँगी, जैसे कि अगर कोई नॉन डांसर जो बेसिकली ट्रेंड नहीं है वो स्टेज पे गया है तो उसे क्योंकि एक्सप्रेशंस का ऐसा कोई नॉलेज नहीं है और ये फॉर्म कर रहा है तो वो कैसे करेगा, और बाद में जब अगर एक्सप्रेशंस के अच्छे से यूज़ किया जाए तो वो कितना ज़्यादा इफेक्ट करता है। अब जैसे कि एक मेरा फेवरेट सॉन्ग है क्लासिकल में, जो ज़्यादा पुराना भी नहीं है, बहुत अच्छा सॉन्ग है, नैनो वाले ने, जो पद्मावत मूवी का है। उसको अगर कोई नॉन ट्रेन करे, जैसे एक्सप्रेशंस की नॉलेज नहीं है, तो वो क्या करेगा, वो स्टेज पे जाएगा, गाना बज रहा है, लिप सिंक थोड़ा सा करेगा, मूवमेंट कर देगा, तो कुछ ऐसा करेगा जैसे कि नैनो वाले ने छेड़ा मन का प्याला, जो भी लाइन आएगा करेगा। बट अगर मैं इसे एक्सप्रेशंस के साथ करूँ तो वो देखिए कितना अट्रैक्टिव लगेगा, जैसे कि नैनो वाले ने छेड़ा मन का प्याला, छलकाई मधुशाला, मेरा चैन वैन अपने साथ ले गया। तो ये मेरे चेहरे से थोड़ा सा अट्रैक्ट कर रहा होगा कि हाँ कुछ तो कर रही है, तो वो ऑडियंस को मज़ा आता है, क्योंकि जब तक आप जिसके लिए कर रहे हो ऑडियंस वो ही अगर आपसे अट्रैक्टेड नहीं, उसे ही मज़ा नहीं आ रहा, वो चुपचाप बैठ के देख रहा है तो उसमें कुछ मज़ा नहीं है। बट आपके अगर एक्सप्रेशंस अच्छे हैं ना तो ऑडियंस भी एनर्जेटिकली, मतलब होता है ना, बैठ के आपको देखती है। और ये बहुत अच्छा ज़रिया है अगर आप ग्रुप डांस कर रहे हो, क्योंकि अगर आप ग्रुप में भी डांस कर रहे हो ना और आपके एक्सप्रेशंस अगर अच्छे हैं तो आपको वहाँ एक अलग आइडेंटिटी मिलती है, आपकी पहचान बनती है उन पाँच से छः में। क्योंकि और ये क्योंकि मैं बीइंग अ डांसर हमेशा यूज़ करती हूँ, मैंने ये ट्राइड एंड टेस्टेड है कि मुझे पहचान मिली है इस कारण, क्योंकि कितनी बार ऑडियंस ने कहा है कि उस लड़की के एक्सप्रेशंस बहुत अच्छे थे, तो उस कारण मुझे एक प्लस पॉइंट मिल जाता था ग्रुप डांस में भी। तो इसीलिए एक्सप्रेशंस का अच्छे से यूज़ करना आना डांस में बहुत ज़रूरी है।
अरे ये बात तो आपने अच्छा कहा कि आप सच में बहुत अच्छी लगती है एक्सप्रेशन के साथ। अच्छा, अब हमारे जो युवा वो भी अच्छे दिखने चाहें, अगर डांस सीखना चाहे तो वो किस तरह का कोर्स कर सकते हैं?
देखिए, जहाँ तक कोर्स की बात है तो ऐसे तो आजकल मुझे लगता है कि टेक्नोलॉजी जितनी आगे बढ़ चुकी है, ऐसा कोई भी एरिया नहीं है जहाँ पे लोगों के पास स्मार्टफोन अब नहीं पहुँचा है। या इनफैक्ट गाँव वगैरह में भी जो हमारे इंडिया के हैं काफ़ी हद तक बहुत ज़्यादा अब डेवलप कर चुके हैं, तो फ़ोन्स तो सबके पास है। यूट्यूब जैसा प्लेटफॉर्म तो फ्री ही है, आप देख के कॉपी करना चाहो तो आप कर सकते हो, सीख सकते हो। उसमें भी फीचर है कि अगर आपको ज़्यादा फास्ट लग रहा है तो आप स्लो करके सीख सकते हो, तो बहुत कुछ है। लेकिन अगर क्योंकि आपके पास फैसिलिटीज़ वो नहीं है, मैं ऐसी जगह की बात कर रही हूँ जैसे आप गाँव एरिया में हो, वहाँ पे डांस इंस्टीट्यूट वगैरह ये सब कुछ नहीं है, तो आप वो सबसे कॉपी करके सीख सकते हो। बट अगर आप प्रोफेशनली कहो कि मुझे प्रोफेशनली सीखना है, इसमें करियर बनाना है, एक डिग्री चाहिए प्रोफेशनल, तो आपको कहीं ना कहीं जाके ट्रेनिंग लेनी चाहिए। क्योंकि अगर आप ट्रेनिंग, क्योंकि जब मैंने ट्रेनिंग ली ना तो मैंने ये रियलाइज़ किया कि जब आप ट्रेनिंग लेते हो तो आपके अंदर एक अलग कॉन्फिडेंस आता है, एक अलग ग्लो आता है आपके चेहरे पे कि हाँ मुझे मेरे गुरु मेरे साथ है, उन्होंने मुझे मेरी गलतियों को समझाया है, मुझे बताया है कि मुझे आगे कैसे बढ़ना है, मैं कहाँ पे वीक हूँ, मैं कहाँ पे स्ट्रांग हूँ। जैसे इससे पहले जब मैं एक्टिंग कर रही थी बिना ट्रेनिंग के, मतलब एक्टिंग वीडियो डांस जब कर रही थी तो मैं कर रही थी, ठीक है, मुझे ठीक था, मुझे बस इतना पता था कि पता था कि मेरे एक्सप्रेशंस अच्छे हैं।
बट जब मैंने ऑफिशियल ट्रेनिंग लेनी शुरू की तो मुझे ये पता चला कि जैसे मेरी जो वीकनेस वो है कि मैं आ, मेरे अंदर स्टैमिना बहुत ज़्यादा मैं बहुत एनर्जेटिक हूँ। तो कई बार वो होता है कि मैं इतना ज़्यादा स्टैमिना लगा देती हूँ कि बाद में फिर वो आ, कम पड़ जाता है। या फिर अगर मैं ग्रुप में कर रही हूँ तो मेरा स्टैमिना बहुत ज़्यादा होता है और बाकी लोगों का कम होता है तो थोड़ा सा मैं ज़्यादा हाईलाइट हो जाती हूँ। क्योंकि ग्रुप में सबको एक बराबर ही लगभग रहना चाहिए और सोलो आप कर रहे हो तो उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ।
तो मुझे अपनी गलती का पता चला, मुझे आगे क्या करना है, क्या नहीं करना है, कैसे करना है तो वो पता चलता है। तो अगर आपके ऐसे एरिया में हो जैसे टाउन सिटीज़ वगैरह में तो वहाँ तो आपको बाकायदा बहुत अच्छे अच्छे डांस इंस्टीट्यूट्स अब हर जगह पे बात करूँ झारखंड की ही तो हर जगह अवेलेबल है। लेकिन अगर आप गाँव एरिया से हो और आप प्रोफेशनली सीखना चाहते हो और नहीं आ सकते हो तो भी आजकल अगर आप नेट यूज़ करते हो तो आपको पता है कि बहुत अच्छे अच्छे टीचर्स अवेलेबल है ऑनलाइन जो डांस सिखा रहे हैं। जैसे कि अगर आपको क्लासिकल सीखना है, माधुरी दीक्षित मैम अवेलेबल है, उनकी क्लासेस चलती है। आपको वेस्टर्न सीखना है, टेरेंस लुइस सर अवेलेबल है, रेमो डिसूजा सर हैं, इतने अच्छे कोरियोग्राफर्स हैं, वो आपको इतने अच्छे तरीके से ऑनलाइन भी सिखाएँगे ना कि आपको वो फील नहीं होगा कि ऑफलाइन सीख नहीं रहे हो। तो सीखने के लिए अब कोई एक्सक्यूज़ नहीं है, आपके पास बहुत ज़रिया है, बहुत कुछ है। अगर आपके पास नेट है तो आप उसको अच्छे से यूज़ करो तो आप बहुत कुछ सीख सकते हो।
मानव, अगर आपसे जानना चाहे कि आपके जैसा कोई एक्टर अगर आगे बढ़ना चाहे, जैसे आपने हम लोगों को रुलाया, तो अगर और भी कोई इस कोर्स में आगे बढ़ के इस तरह से सीखना चाहे तो किस तरह का कोर्स अपना सकते हैं?
हाँ। अ, हमारे इंडिया में इंस्टीट्यूशंस बहुत हैं, अनुपम खेर सर का है, सुभाष घई सर का है, लेकिन बात करें जो चलता आ रहा है और अभी भी बहुत अच्छा कर रहा है, वो है National School of Drama, Film and Television Institute of India. ये बहुत सारे diploma course for under under graduation और पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए बहुत सारे मास्टर्स डिग्री ऑफर करता है। हालाँकि ये सब आप कर सकते हो, लेकिन अकॉर्डिंग टू मी, अब जैसे आप देख रहे हो मनोज बाजपेयी सर हैं, नवाजुद्दीन सर हैं और पंकज त्रिपाठी सर हैं, ये लोग ने अपने इनिशियल स्टेजेस में थिएटर बहुत किया, ये लोग ने अपने आप में बहुत टफ रहा, तभी लाइफ इन लोग में स्मूथ है। अगर ये लोग सोचते कि आ, कुछ नाटक हमने कर लिया, कुछ हमने शॉर्ट फिल्म्स कर लिया, कुछ एड्स कर लिया, चलो बड़े पर्दे में ट्राई करते हैं, तो उतना नहीं होता शायद। तो इनिशियल स्टेजेस में आप जितना थिएटर प्रैक्टिस करोगे ना, जितना ट्रेनिंग लोगे, जितना परफॉर्मेंस करोगे, जितने प्रोजेक्ट्स करोगे रिलेटेड टू थिएटर, बहुत फायदेमंद रहेगा।
जैसा कि आपने कहा स्ट्रगल करना बहुत ज़रूरी होता है, ये बात तो है। हम लोग जो चीज़ देखते हैं, लोगों को जो चीज़ पर्दे पे दिखाया जाता है वो एक एडिटेड फॉर्म होता है, लेकिन लोग ये नहीं जानते कि उसके पीछे मेहनत कितनी होती है और स्ट्रगल्स कितने फेस करने पड़ते हैं।
हाँ। हम्म हम्म हम्म।
कि लोग तो एडिटेड फॉर्म देखते हैं, उनको तो लगता है अरे वाह कितना अच्छा एक्टिंग कर रहा है, अरे इसे तो सब आता होगा, लेकिन उसके पीछे लोग कितना स्ट्रगल करते हैं।
हाँ हाँ हाँ।
आप एक एक्टर हैं, आप स्ट्रगल को फेस भी आपने किया होगा, तो आपने किस तरह के स्ट्रगल्स फेस किए हैं?
जी जी जी। ठीक है। एक रीसेंट शूटिंग मेरी हो रही थी, मैं उसी का कुछ बात आपको डिस्कस करता हूँ। जैसे मैं शूट पे गया, मैं थोड़ा सा एक्सपीरियंस हूँ, two three years of theatre and camera also. तो मेरे साथ क्या हुआ, डायरेक्टर ने रिहर्स करने को कहा, मैंने अपने डायलॉग का रिहर्स किया। उसके बाद उन्होंने कहा कि अच्छा निकल के आ रहा है, लेकिन पार्ट बाय पार्ट थोड़ा सा डीप जाते हैं। तो जब मैं डायलॉग अपना डिलीवर किया तो सबसे पहले उन्होंने फेस में काम किया। फेस में सबसे पहले आई, उसके बाद बोलने का क्या तरीका, उसके बाद हेड मूवमेंट, उसके बाद नेक आपका कितना उधर से इधर जा सकता है, शोल्डर कितना ट्विस्ट हो सकता है, आपकी वेस्ट कितना, और आप लेग मूवमेंट ले सकते हो या नहीं। Apart from this dialogue deliver बहुत इंपॉर्टेंट रखता है। अब जैसे कि मैंने बात की अलग अलग फॉर्मेट की, स्टेज की, स्ट्रीट की। अब स्टेज में ऑब्वियसली आप थोड़ा सा लो ही साउंड आप में आपको बोलना होगा, स्ट्रीट में लेकिन आपको बहुत थ्रो करना पड़ता है। तो बहुत सारी चीज़ों में स्ट्रगल है। आपको सबसे पहले तो आप किसके लिए आ, अपने आप को एक्सप्रेस कर रहे हो, अपने ऑडियंस को भांपो सबसे पहले। तो डायलॉग में आपका स्ट्रगल है, डायलॉग को याद करना है। अच्छा, फिर क्या होता है जब आप स्ट्रीट में परफॉर्म करते हो तो आप देखते हो कि लोग उठ के जाने लगते हैं, क्योंकि स्ट्रीट में तो हम कंट्रोल नहीं कर सकते ऑडियंस को, तो कुछ ऑडियंस उठ के जाने लगते हैं। उसमें आप अगर डायलॉग डिलीवर कर रहे हो तो अचानक से आपका मोरल डाउन होता है, कॉन्फिडेंस डाउन होता है। At that particular point of time theatre आपको ये सिखाता है, स्ट्रीट थिएटर मेनली, कि आप अपना कॉन्फिडेंस कैसे बिल्ड रखो। जैसे कि मैंने कहा कि एक्टिंग का दूसरा नाम कॉन्फिडेंस है, तो confidence is the basic thing you need in acting. और अगर आप में कॉन्फिडेंस है तो स्ट्रगल आपके लिए थोड़ा सा आसान हो जाता है।
अंकिता, आपसे भी जानना चाहेंगे कि आपने किस तरह का स्ट्रगल फेस करते हैं, पहले आप स्टेज पे पहुंचने से पहले किस तरह का स्ट्रगल आपको फेस करना पड़ता है, तब आप निखर के आती हैं?
अ, मैंने <laughs> जैसा कि कहा, मैं बहुत थैंकफुल हूँ कि मेरी मदर डांसर थी, तो ये जो है कि मैं अभी से नहीं, मैं बचपन से कर रही हूँ। मैं केजी में जब स्कूल से, एक्चुअली स्कूल से ही शुरुआत हुई थी मेरी, क्योंकि पब्लिक को फेस करने वाला, तो मैं केजी से जा रही हूँ ना, तो एक होता है मेरे अंदर वो स्टेज फियर धीरे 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 ख़त्म हो गया, तो मुझे कभी कॉन्फिडेंस की दिक्कत नहीं हुई। मुझे प्रॉब्लम इस चीज़ की होती थी कि मुझे याद है कि मैं जब एक बार कर रही थी, अच्छा खासा चल रहा था, मैं सेकेंड या थर्ड स्टैंडर्ड में थी, मैं अ, गई, क्योंकि उस टाइम पे क्या होता है, टीचर्स आपको डांस सिखाते हैं स्कूल में, वो आपको वो जाके वो करना होता है। तो मैं <laughs> गई और मैं स्टेप्स भूल गई, पता नहीं क्यों, शायद वो शायद ओपन स्टेज था, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ऑडियंस थे, तो मैं एक होता है नर्वस हो गई, छोटी सी थी। तो जब नर्वस हुई तो उस टाइम मुझे छुपाना भी नहीं आता था वो चीज़, भले मैं रुकी नहीं बट मैं कंटिन्यू कर दिया, बट एक होता है ना कि मेरे चेहरे से वो दिख गया, तो वो पता चल गया। तो अब इधर जब मैं आई तो उसके बाद मेरे अंदर एक डर बैठ गया कि मैं <laughs> स्टेप्स भूल जाती हूँ, मैं स्टेप्स मैं क्या करूँ, मैं कैसे करूँगी। तो अगर आप स्टेप्स भूल जाते हो और आपके चेहरे से दिख रहा है तो आप एक्सप्रेशंस भी नहीं दे सकते हो। फिर मुझे याद है उसके बाद मैं कितने देर देर तक बैठ के आईने के सामने अपने एक्सप्रेशंस प्रैक्टिस करती थी, और कभी-कभी जब नहीं वो जो डिज़ायर्ड आप चाहते हो वो नहीं आता है तो फ्रस्ट्रेट भी होकर छोड़ देती थी कि भाई नहीं होगा मेरे से अभी <laughs> नहीं ये सब मेरे लिए नहीं बना है, मैं कुछ भी कर रही हूँ वो सब। लेकिन फिर थोड़ी देर बाद, एक दो घंटे बाद मूड शांत होता था, फिर आती थी, फिर प्रैक्टिस करती थी। तो ये होता है ना कि सबसे बड़ा स्ट्रगल अगर मैं डांस में कहूँ तो वो है कि खुद पे बिलीव करना। सबसे ज़्यादा आपको कॉन्फिडेंस तो चाहिए ही होता है, चाहे वो कोई भी चीज़ हो, बट सेल्फ बिलीव या सेल्फ ट्रस्ट जो कहूँ, खुद पे एक भरोसा रखना कि मैं कर लूँगी, वो जताना। और दोबारा अगर आप कहीं पे आपका डाउनफॉल हुआ है, आप गिरे हो, उस चीज़ को दोबारा उठाना, वो आपका सबसे बड़ा चैलेंज होता है। तो अगर आपने सेल्फ ट्रस्ट डेवलप कर लिया तो वो आपको बहुत हेल्प करेगा। तो एक डांसर का यही बहुत बड़ा स्ट्रगल होता है। एक्सप्रेशंस में नहीं, जब आप बॉडी मूवमेंट्स पे दे रहे हो, कर रहे हो, आपसे कोई स्टेप नहीं हो रहा है किसी कारण, तो वहाँ भी फ्रस्ट्रेशन होता है, वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हो जाते हैं, जनरली डिप्रेस भी होते हैं डांसर कि क्यों नहीं हो रहा है, क्या करूँ मैं। लेकिन लगातार प्रैक्टिस के साथ, प्रैक्टिस के साथ अगर आप ना छोड़ो तो वो आ ही जाता है। तो ये स्ट्रगल्स होते हैं डांसर्स के।
अच्छा, आपके आगे के प्लान क्या क्या हैं? अब आपने आगे क्या सोचा है इस फील्ड में?
देखिए, मैंने आगे इस फील्ड में ये सोचा, मैं डांसिंग तो मेरा फर्स्ट पैशन है ही, बट मैं कहना अगर चाहूँ तो मैं आगे फ़िलहाल मैं अभी एक्टिंग की ट्रेनिंग ले रही हूँ। मैं जैसे इन्होंने कहा कि ये प्लेस वगैरह कर रहे हैं, तो मैं भी प्लेस वगैरह, मैं भी थिएटर कर रही हूँ। मुझे लगभग एक साल हो चुका है प्लेस वगैरह करते हुए, तो मैं एक्टिंग वगैरह भी साथ में ट्रेनिंग ले रही हूँ। तो मेरा आगे इरादा <laughs> कोरियोग्राफर का नहीं है, मेरा आगे इरादा एक्टर का ही है। क्योंकि और ये ऐसा नहीं कि अगर मैं एक्टर बनना चाह रही हूँ तो मेरा डांस कहीं ना कहीं मेरे पीछे छूट जाएगा या फिर डांस मुझे काम नहीं आएगा। ऑब्वियसली ये मेरा एक प्लस पॉइंट है डांस, क्योंकि एक्टिंग में भी आपको डांस बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। लाइक अगर आपको जैसे कि एक्टिंग में नौरस होते हैं, अगर आपको उनको अच्छे से यूज़ करना आता है तो आपको डांस में भी है, क्योंकि डांस में भी एक्सप्रेशन है, तो दोनों बहुत ज़्यादा इंटर रिलेटेड है। तो अगर आपको यूज़ करना आता है ना तो आप दोनों जगह उसको अप्लाई कर सकते हो। और कहीं ना कहीं अगर आप बीइंग एन एक्टर आप डांसर भी हो तो आपके वो आपको एक होता है जल्दी आपको प्रेफर करते हैं ऑडिशंस में।
अच्छा, आप मानव, अगर आपसे आपके आगे के प्लान्स जानना चाहें तो आपने इसमें क्या प्लान सोचा है इसमें?
मैम फ़िलहाल तक जब तक मैं पढ़ाई कर रहा था तब मैं एक्टिंग को एज अ पैशन बनाया था, लेकिन मैं वर्क इन प्रोग्रेस हूँ from converting acting as my passion to my profession. और हमारे लिए बहुत इस इंडस्ट्री में घुसना बिल्कुल भी डिफ़िकल्ट नहीं है, क्योंकि ओटीटी जो है, ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म जो है, जो नेटफ्लिक्स है, हॉटस्टार है, वो बहुत रास्ते खोल दिए फ्रेशर्स के लिए। तो हमारे लिए उतना टफ नहीं है, बस है कि कंसिस्टेंट रहे, तो अगर हम अभिनय को टाइम देंगे तो वो हमें ज़रूर किरदार देगा।
चलिए, आज हर क्षेत्र में लोग आगे तो बढ़ना चाहते हैं, लेकिन इसकी ट्रेनिंग लेना और शिक्षा लेना नहीं चाहते हैं। आज हमने तो जो मेहमान बुलाए थे, इन्होंने बाकायदा ट्रेनिंग लेकर अपने करियर को साथ में रखकर आगे बढ़े हैं। लोग ट्रेनिंग लेना बिल्कुल नहीं चाहते, जिससे उन जिससे उन्हें निगेटिविटी और पॉजिटिविटी के बारे में पता नहीं चलता है। आज कंपटीशन के दर में अगर लोग निगेटिविटी और पॉजिटिविटी को नहीं जानेंगे तो वो आगे नहीं बढ़ पाएंगे। हमारे इस छोटे से प्रोग्राम से हमारा यही ज़रिया था कि हम आपको आपके अंदर की निगेटिविटी और पॉजिटिविटी को आप पहचानते हुए आगे बढ़ें। धन्यवाद।